Hello everyone, welcome back to my channel. यहाँ पर मैंने half K G black forest cake को डेकोरेट करने के लिए रेडी किया है। और आप लोग देखते रहिए ये केक मैं किस तरीके से डेकोरेट करूँगी। और यहाँ पर मैंने केक की पहली लेयर जो अनइवन सी थी उसको मैंने कट करके रख दिया है। और मैं यहाँ पर इस केक की तीन लेयर टोटल कट करूँगी। यहाँ पर मैं आपको एक चीज़ बताना चाहूँगी, केक का जो टॉप लेयर अनइवन सा होता है उसको कट करना बहुत ही ज़रूरी होता है। अगर उसको आप कट नहीं करेंगे तो केक का फिनिशिंग आपका अच्छा नहीं आएगा। और यहाँ पर मैंने केक को अच्छे से कट कर लिया है और यहाँ पर बोर्ड में थोड़ा सा क्रीम लगाकर केक का फर्स्ट लेयर प्लेस करूँगी और उसके ऊपर थोड़ा सा क्रीम लगाकर अच्छे से स्प्रेड करूँगी। अगर आप लोगों को मेरे इस केक के बारे में कोई भी जानकारी चाहिए या मैंने स्पॉन्ज कैसे बनाया है, क्रीम कि इतना परफेक्टली कैसे बीट हुआ है, इससे रिलेटेड कोई भी जानकारी अगर आप लोगों को चाहिए तो मुझे कमेंट ज़रूर कीजिएगा, मैं आप लोगों का हर सवालों का जवाब दूंगी। और यहाँ पर मैंने डार्क कंपाउंड को काट करके स्प्रेड किया है केक के ऊपर और यहाँ पर दो तीन चेरी को भी कट करके स्प्रेड कर लिया है और उसके ऊपर मैं केक का दूसरा लेयर प्लेस करूँगी और उसके ऊपर भी सेम तरीके से क्रीम लगाऊँगी और सेम उसी तरीके से चॉकलेट और चेरी को स्प्रेड करूँगी। डार्क कंपाउंड के साथ चेरीज और यहाँ पर आप मेल्टेड चॉकलेट को भी स्प्रेड कर सकते हैं, उससे टेस्ट आप लोगों का केक का और बढ़ जाएगा। यहाँ पर मैंने नहीं किया है लेकिन मैं कभी-कभार करती हूँ। यहाँ पर मैं थोड़ा जल्दी में थी तो इतना टाइम नहीं था मेरे पास। और इसी तरीके से मैंने यहाँ पर केक की तीनों लेयर को अच्छे से प्लेस कर लिया है और इसे मैं थोड़ा-थोड़ा करके क्रम कोट कर रही हूँ। यहाँ पर
को क्रम कोट करते वक्त आप केक में ज़्यादा क्रीम का यूज़ ना करें, क्योंकि आप डेकोरेशन में भी अगर ज़्यादा क्रीम का यूज़ करेंगे तो केक में ओवर क्रीम हो जाएगा और सभी लोग को ज़्यादा क्रीम खाना पसंद भी नहीं होता है। केक को अच्छे से क्रम कोट करने के बाद थर्टी मिनट या वन आवर के लिए फ्रिज में रखना बहुत ही ज़रूरी है, अगर आपके पास टाइम है तो।
अगर आपके पास टाइम कम है तो आप डेकोरेशन करने के बाद भी फ्रिज में रख सकते हैं। और यहाँ पर मैंने केक को फ्रिज से निकाल लिया है और यहाँ पर मैं केक का फाइनल डेकोरेशन कर रही हूँ। और इसी तरीके से मैंने केक की चारों तरफ अच्छे से क्रीम लगा लिया है। और किसी भी एक स्क्रेपर की मदद से आप अच्छे से केक को स्मूथ कर लीजिए। आप चाहे तो सिलिकॉन या प्लास्टिक का भी स्क्रेपर ले सकते हैं। यहाँ पर मैंने इसे एटीएम कार्ड का यूज़ किया है।
और यहाँ पर मैं आप सभी से एक रिक्वेस्ट करना चाहूँगी, अगर आपको मेरा वीडियो पसंद आए तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा।
और देखिए यहाँ पर मैंने बातों बातों में केक को अच्छे से क्लीन कर लिया है। और केक की डेकोरेशन के लिए यहाँ पर मैंने पर्पल कलर की क्रीम का यूज़ किया है।
और मैं आज इस केक की डेकोरेशन डबल फॉल्ट लाइन बनाकर करूँगी। और इसी तरीके से मैंने पाइपिंग बैग में जितना क्रीम था, उसी क्रीम से केक के नीचे और केक के ऊपर दो दो लाइन ऐसे करके क्रीम लगा लिया है और एक स्क्रेपर की मदद से केक को अच्छे से स्मूथ करूँगी, तभी ये लेयर अच्छे से दिखेंगे। उसी कार्ड की मदद से यहाँ पर मैंने केक को हल्के हाथों से स्मूथ कर लिया है। और यहाँ पर मैंने एक गलती की कि कैमरा मैंने यहाँ पर थोड़ा ऊपर करके रखा था तो नीचे का लाइन अच्छे से नहीं दिख रहा है। तो यहाँ पर मैंने साइड में फ़ोटो लगा दूँगी कि ये लेयर कैसे दिख रहा है। और केक की टॉप लेयर को भी स्मूथ करने के बाद यहाँ पर मैंने एम वन नोजल से केक के ऊपर रोजेट बना रही हूँ। के ऊपर की डेकोरेशन के लिए यहाँ पर मैंने जो बचा हुआ क्रीम था उसी में थोड़ा वाइट क्रीम मिक्स करके थोड़ा पर्पल और वाइट क्रीम के मिक्सर से रोजेट बनाया है। और इसी तरीके से यहाँ पर मैंने फॉल्ट लाइन में थोड़ा सा शाइनिंग दिखाने के लिए लस्टर गोल्डन डस्ट का यूज़ किया है। उसमें थोड़ा सा पानी मिक्स करके ब्रश की हेल्प से मैं उस केक की लाइन पर अच्छे से लगाऊँगी। ये करने से केक में थोड़ा और ज़्यादा शाइन आ जाएगा गोल्डन कलर की हेल्प से। और इसी तरह यहाँ पर मैंने जल्दी जल्दी से फॉल्ट लाइन के ऊपर अच्छे से ये लस्टर डस्ट का यूज़ कर लिया है। फॉल्ट लाइन को डेकोरेट करने के लिए यहाँ पर आप गोल्डन कलर की जगह और भी कलर का यूज़ कर सकते हैं। मेरे पास यहाँ पर गोल्डन कलर ही था तो मैंने यहाँ पर गोल्डन का यूज़ किया है। आप कोई भी कलर का यूज़ कर सकते हैं। और बातों बातों में केक का डेकोरेशन भी कंप्लीट होने लगा है। और यहाँ पर मैंने वाइट कलर का स्प्रिंकल यूज़ किया है रोजेट के ऊपर। दिखने में सुंदर लग रहा है। और छोटे छोटे स्प्रिंकल को भी स्प्रेड करूँगी पूरे रोजेट के ऊपर। और देखिए मेरा केक हो गया है कंप्लीट।
अगर आपको ये मेरा वीडियो पसंद आए तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा। Thanks for watching guys, bye bye.